नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रत्न सेन भारती। आज हम बात करेंगे कोरोना गाइडलाइन को लेकर Unlock 10 जो है वह बिहार में जारी कर दिया गया है। खास करके ओमीक्रोन वैरिएंट को लेकर जो है सरकार अलर्ट में है। ऐसे में Unlock 10 जो है काफ़ी अहम होने वाला है। बिहार में कोरोना वेरिएंट के नए केस यानी कि ओमीक्रोन वैरिएंट के मामले सामने आने के बाद बिहार सरकार अलर्ट मोड में है। बिहार के सभी प्रखंड में कोरोना जांच तेजी से की जा रही है। इसके साथ साथ प्रदेश में आज यानी कि 1 दिसंबर से बिहार में Unlock 10 लागू हो गया है। बता दें कि Unlock 9 में दी गई छूट को 10 में भी बरकरार रखा गया है। इसके तहत स्कूल, कॉलेज, कोचिंग, दुकान, सिनेमा हॉल पहले की तरह खुल सकेंगे, लेकिन बारात, जुलूस और डीजे की इजाज़त अभी भी नहीं दी गई है। आपको बता दें कि यह Unlock 10 1 दिसंबर से लेकर 15 दिसंबर तक लागू रहेगा। इस अनलॉक के तहत आपदा प्रबंधन विभाग ने दिशा निर्देश भी जारी कर दिए हैं, जिसमें उन्होंने कहा है कि बिहार में कोरोना संक्रमण फिलहाल नियंत्रण में है और इसे देखते हुए यह फैसला लिया गया है। गृह विभाग की ओर से जारी दिशा निर्देश में कोरोना की रोकथाम के लिए बनाए गए नियमों का पालन नहीं करने वालों के खिलाफ कड़ी से कड़ी कार्रवाई करने की भी बात कही गई है। जारी अनलॉक गाइडलाइन में नए वेरिएंट को लेकर यह भी कहा गया है कि अंतर्राष्ट्रीय उड़ान के बाद बिहार आने वाले यात्रियों की विशिष्ट रूप से जांच कराई जाए एवं वैसे देश जहां नए वेरिएंट ओमिक्रॉन से पीड़ित मरीज पाए जा रहे हैं वहां के यात्रियों को आगमन के उपरांत क्वारंटीन में रखने पर भी विचार किया जाए। साथ ही भारत सरकार के द्वारा हाल ही में विदेश से आए बिहार राज्य के यात्रियों की सूची भेजी है। अगले दो दिन में उन सभी की ट्रैक कर उनकी जांच कराई जाए तथा आवश्यकता अनुसार उन्हें आइसोलेशन में डालने की भी कार्रवाई की जाए। सभी हवाई यात्रा के यात्रियों को कोरोना की जांच निश्चित रूप से कराई जाए। इस जांच में वैसे व्यक्ति मुक्त रहेंगे जिनके पास पिछले बहत्तर घंटे का आरटीपीसीआर निगेटिव जांच रिपोर्ट उपलब्ध हो। कोरोना की जांच की संख्या में कमी नहीं लाई जाए और दो लाख से अधिक जांच प्रतिदिन होने की भी बात बिहार सरकार की तरफ से कही गई है। सरकार ने कोरोना के मामलों को ध्यान में रखते हुए यह भी कहा है कि अस्पतालों की व्यवस्था, विशेषकर ऑक्सीजन एवं आईसीयू की उपलब्धता की पुनः समीक्षा कर ली जाए। यह भी सुनिश्चित किया जाए कि प्रशिक्षित तकनीकी कर्मी तैयार हालात में हैं या फिर नहीं हैं। आम लोगों में मास्क एवं सामाजिक दूरी के संबंध में जागरूकता का अभियान पुनः चलाया जाए और प्रशासन को इस पर सख्ती से सख्ती कार्रवाई की जाए और उसको लेकर जो है एक तरह से कह ले कि आपदा प्रबंधन विभाग ने जो है गाइडलाइन जारी कर दिया है। इसके अलावा राज्य सरकार ने जो है Unlock टेन में जो है कई तरह की अन्य जो पहले से अनलॉक नाइन में जो छूट दी गई थी उसको जो है टेन में बरकरार रखा है। तो आइए हम जान लेते हैं वो कौन कौन सी चीज़ें हैं जिसमें कि फ़िलहाल कोई बदलाव के संकेत नहीं है। अनलॉक टेन में गृह विभाग की ओर से जारी दिशा निर्देश में सभी दुकान एवं प्रतिष्ठान सामान्य रूप से खुल सकेंगे, लेकिन कोविड नाइन्टीन का पालन उसमें जो है वहाँ पे करना होगा। ऐसा नहीं करने पर दुकानों को अस्थायी तौर पर बंद कर दिया जाएगा। वहीं सभी विश्वविद्यालय, कॉलेज, तकनीकी शिक्षण संस्थान एक से लेकर बारह तक की कक्षा के विद्यालय पहले की तरह सामान्य रूप से खोले जा सकेंगे। इसके साथ साथ आंगनबाड़ी केंद्र एवं छोटे बच्चों के प्री स्कूल भी पहले की तरह खुलेंगे। ऑनलाइन माध्यम से शिक्षण की व्यवस्था के विकल्प को भी उपलब्ध रखने का निर्देश जारी रखा गया है। सार्वजनिक स्थलों पर किसी प्रकार का आयोजन जिला प्रशासन की अनुमति के साथ ही होगा। सभी पार्क और उद्यान समान रूप से खुल सकेंगे। सभी धार्मिक स्थल समान रूप से खुल सकेंगे। सभी प्रकार के सामाजिक, राजनीतिक, मनोरंजन, खेलकूद, शैक्षणिक, सांस्कृतिक एवं धार्मिक आयोजन जिला प्रशासन की अनुमति के साथ ही आयोजित किए जा सकेंगे। सिनेमा हॉल 50 प्रतिशत क्षमता के साथ समान रूप से खुल सकेंगे। क्लब, जिम एवं स्विमिंग पूल की क्षमता भी जो है 50 प्रतिशत के साथ ही खोले जाएंगे। रेस्टोरेंट एवं खाने की दुकान बैठने की कुल क्षमता के 50 प्रतिशत के साथ खुल सकेंगे। सार्वजनिक परिवहन में सामान्य रूप से वाहनों के परिचालन होगा। शादी विवाह का आयोजन की सूचना तीन दिन पूर्व स्थानीय थाने में देनी होगी। डीजे और बारात जुलूस पर अभी भी प्रतिबंध जारी है। तीसरे लहर को देखते हुए कोविड प्रोटोकॉल का पूरी तरह से पालन करने का निर्देश दिया गया है। मास्क और सोशल डिस्टेंसिंग पर जोर दिया गया है। साथ ही साथ जांच के साथ ही टीकाकरण पर भी विशेष रूप से ध्यान दिया गया है। जैसा कि हमने पहले बताया, दो लाख जांच जो है प्रतिदिन करने की बात जो है बिहार सरकार की तरफ से की गई है। तो खास करके नए वेरिएंट को लेकर जो है बिहार सरकार अलर्ट में है। अभी देश और बिहार में खास करके नए वेरिएंट की पहचान नहीं हुई है, लेकिन विदेशों में जो है नए वेरिएंट की पहचान हुई है। बिहार सरकार के साथ साथ भारत सरकार लगातार ये जानने की कोशिश कर रही है कि अगर उन देशों से अगर कोई भी व्यक्ति देश में या फिर प्रदेश में आता है तो उसकी जांच जो है सुनिश्चित की जाए, ताकि जो है प्रदेश में या फिर देश में यह नया वेरिएंट जो है नहीं फैल पाए। बिहार और बिहार से जुड़ी हुई और भी ऐसे ही खबरों के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।